दोस्तों, किया ने अपनी चौथी प्रोडक्ट Carens को इंडिया में अनवील कर दिया है। ये एक 7 सीटर MUV है और इसका सीटिंग कॉन्फ़िगरेशन का बात करें तो ये आपको 6 और 7 सीटर कॉन्फ़िगरेशन में अवेलेबल रहेगी और Carens की डायरेक्ट राइवल होने वाली है Hyundai की Alcazar। तो इस वीडियो में हम Carens के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं और किया मोटर्स ने कुछ नया किया है इस प्रोडक्ट के साथ जो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके एक्सटीरियर डिज़ाइन से। तो Carens के साथ भी आपको स्प्लिट हेडलैम्प डिज़ाइन देखने को मिलता है, जिसमें आपको टॉप पे एलईडी डीआरएल्स मिलता है और नीचे बम्पर में 3 बैरल्स में एलईडी हेडलैम्प्स मिल जाता है। वहीं इसका फ्रंट ग्रिल का डिज़ाइन थोड़ा अलग है, ये पूरी तरह से क्लोज है जो डीआरएल्स के साथ इंटीग्रेटेड है। इस गाड़ी में काफ़ी जगह क्रोम का यूज़ किया गया है जो हम इंडियंस को काफ़ी पसंद आती है और ये बात किया को भी अच्छे से पता है। इसके लोअर बम्पर में भी काफ़ी ब्रॉड में क्रोम का यूज़ किया गया है और इसके एलईडी फॉग लैम्प भी थोड़ा यूनिकली डिज़ाइन है। आप लोग बताइए इसका फ्रंट का डिज़ाइन आप लोगों को कैसा लगा। और इसके साइड प्रोफाइल को देखें तो Carens के साथ आपको सेगमेंट का सबसे बड़ा व्हील बेस मिल जाता है, जिसका फ़ायदा आपको रियर सीटिंग में मिलेगा। वहीं इसके टॉप पे रूफ रेल्स मिल जाता है, शार्क फिन एंटीना है, लेकिन आपको यहाँ पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलता है, वही नॉर्मल सनरूफ मिलता है। इसके विंडो बेल पे क्रोम लाइनिंग मिल जाता है जो थर्ड रो तक एक्सटेंडेड है। वहीं आपको व्हील आर्च क्लैडिंग मिल जाता है और इसके लोअर डोर पे भी क्रोम का क्लैडिंग का यूज़ किया गया है। और इसके रियर प्रोफाइल का बात करें तो wrap around LED tail lamp मिल जाता है, जिसके सेंटर में आपको क्रेटा के जैसे ही लाइन दिया हुआ है जो कनेक्टेड है टेल लैम्प से। सेंटर में किया का लोगो है और इसके लोअर बम्पर में भी ढेर सारे क्रोम का यूज़ किया गया है। तो आप लोग बताइए इसका डिज़ाइन कैसा लगा, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आगे बढ़ते हैं और इसका इंटीरियर भी देख लेते हैं। तो ब्लैक एंड बेज का कलर स्कीम मिल जाता है डैशबोर्ड पे। सेंटर में 10.25 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है, जिसमें 60 प्लस कनेक्टेड कार फीचर्स है। उसी के नीचे एसी वेंट्स को प्लेस किया गया है। फ्रंट में आपको वेंटिलेटेड सीट्स मिल जाता है। रूफ माउंटेड रियर में एसी वेंट्स दिया हुआ है। Flat bottom steering wheel, fully digital instrument cluster और one touch electric tumble rear seats मिल जाता है, जिससे थर्ड रो में पैसेंजर को आने जाने में काफ़ी आराम हो जाता है। और काफ़ी सारे प्रैक्टिकल स्टोरेज स्पेस भी आपको Carens के साथ मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और Carens के साथ कौन से Engine Option मिलेंगे वो भी देख लेते हैं। तो Carens में आपको सेल्टोस वाला ही सारा इंजन और Transmission मिलने वाला है। पहला है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसके साथ आपको 6 स्पीड का मैनुअल और 6 स्पीड का आईवीटी गियरबॉक्स मिलेगा। वहीं दूसरा इंजन है 1.4 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसके साथ आपको 6 स्पीड का मैनुअल और 7 स्पीड का डीसीटी मिलेगा। और लास्ट है 1.5 लीटर का डीजल इंजन, जो मेटेड रहेगा 6 स्पीड का मैनुअल और 6 स्पीड का ऑटोमेटिक Transmission के साथ।
Carens किया की गाड़ी है तो ये भी फुल्ली फीचर पैक रहने वाली है। इस गाड़ी के साथ आपको LED headlamps, LED tail lamps, 10.25 inch का infotainment system, flat bottom steering wheel, ambient lighting, ventilated seats, digital instrument cluster, front and rear sensor, push button start stop, air purifier, shark fin antenna, sunroof and और भी ढेर सारे फीचर्स। आइए अब एक नज़र Carens के डायमेंशन पे भी डाल लेते हैं और कंपेयर कर लेते हैं अल्काज़र के डायमेंशन से। तो Carens का लेंथ है 4540 mm, जो 40 mm ज़्यादा है अल्काज़र के मिलने वाले 4500 mm के लेंथ से। उसी तरह Carens का विड्थ है 1800 mm, जो 10 mm ज़्यादा है अल्काज़र के मिलने वाले 1790 mm के विड्थ से। फिर हाइट का बात करें तो Carens का हाइट है 1700 mm का, जो 25 mm ज़्यादा है अल्काज़र के मिलने वाले 1675 mm के हाइट से। उसी तरह Carens का व्हील बेस है 2780 mm का, जो 20 mm ज़्यादा है अल्काज़र के 2760 mm के व्हील बेस से। तो आप देख सकते हैं Carens ऑन पेपर डायमेंशन में तो आगे है अल्काज़र से, अब प्रैक्टिकली कितना फ़र्क है वो तो बैठने के बाद ही पता चल पाएगा। आइए आगे बढ़ते और देख लेते हैं Carens में मिलने वाले Safety फीचर्स को। तो वो है 6 airbags, ABS with EBD, 4 disc brake, hill assist control, electronic stability control, downhill brake control, vehicle stability management, brake assist system and highline TPMS। ये सारे Safety फीचर्स आपको स्टैंडर्ड मिलेगा हर किसी वेरिएंट में, चाहे आप Carens का बेस वेरिएंट ही क्यों ना ले लें। तो यही चीज़ मैंने शुरुआत में बोला था कि किया मोटर्स ने Carens के साथ कुछ नया किया है। इस बार Safety को ध्यान में रखते हुए Carens को बनाया गया है और जितना भी ये Safety फीचर्स है ये किया की किसी भी गाड़ी में स्टैंडर्ड नहीं मिलेगा Carens को छोड़ के। और ये सारे Safety फीचर्स नहीं है, इसके अलावा आपको टॉप वेरिएंट में और भी Safety फीचर्स मिलेंगे। और Carens आपको टोटल 7 कलर में ऑफर की जाएगी: imperial blue, moss brown, intense red, black pearl, sparkling silver, gravity grey और ग्लेशियर वाइट पर्ल कलर। अब आखिर में बात कर लेते हैं इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस और लॉन्च की। तो मेरे हिसाब से 15 लाख से 18 लाख के बीच में लॉन्च हो सकती है। और रही बात लॉन्च की तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं मार्च या अप्रैल 2022 में। और इसकी अनऑफिशियली बुकिंग भी शुरू हो गई है, तो अगर आपको Carens लेनी है तो आप एक बार डीलरशिप पे जाके इसकी बुकिंग्स के बारे में पता कर लें। तो चलिए इस वीडियो में तो इतना ही। आप लोग कमेंट करके बताइए Carens आप लोगों को कैसी लगी, और ये वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं आप लोगों से इसी तरह के नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।